नमस्कार दोस्तों, motivational banker में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हमें आपके लिए JAIIB, DBF और pre promotion का वन स्टॉप सॉल्यूशन। दोस्तों, ये वीडियो हम उन मित्रों के लिए बना रहे हैं, उन बैंकर्स फ्रेंड के लिए बना रहे हैं जिनका एग्जाम जनवरी में, फरवरी में या आने वाले टाइम में, अ, होने वाला है। जैसे Central Bank of India, Bank of India, Union Bank of India जिनका एग्जाम 9 जनवरी को है, कुछ, अ, यूनियन बैंक के हमारे साथियों का एग्जाम 24 जनवरी को है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इन सभी बैंकों के एग्जाम जनवरी में प्रपोज हैं। उनके लिए हम जनरल अवेयरनेस या जिसको banking awareness कह सकते हैं उसके कुछ रिकलेक्टेड क्वेश्चन लेके आए जो रिसेंटली एग्जाम में पूछे गए हैं और हम उम्मीद करेंगे कि ये क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। सबसे पहले मैं क्वेश्चन लेता हूं जो मैंने पिछले वीडियो में आपके लिए छोड़ा था और जिसका काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स ने जवाब दिया है। देखिए, पहला क्वेश्चन हम ले रहे हैं जो हमने पिछले वीडियो में पूछा था आपसे। A sub standard account has a balance of rupees 10 lakh. एक ऐसे ऐसे अकाउंट है सब स्टैंडर्ड जिसमें 10 लाख रुपए का बैलेंस है। Okay, what will be the amount of provision as on 31 March 2019 if the value of security is 7 lakh. Security value इसमें है 7 लाख रुपए। अब यहाँ डेट का तो कोई खास मतलब है नहीं। देखिए, सब स्टैंडर्ड अकाउंट में, एसएसए अकाउंट में आपको सबसे पहले ये देखना है कि ये सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड है या अनसिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड है। ओके, अब आप देख रहे हैं यहाँ पे चूंकि वैल्यू सिक्योरिटी की 7 लाख रुपए दे रखी है इसलिए अकाउंट सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड है। पहली बात तो अनसिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड नहीं है। आप जानते हैं सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड में 15% प्रोविजन होता है और अगर अनसिक्योर्ड है तो प्रोविजन होगा 25%। 15% का मतलब क्या हो गया, आपका आउटस्टैंडिंग है 10 लाख रुपए, तो 10 लाख रुपए का जब 15% हम प्रोविजन करेंगे तो हमारा प्रोविजन आ गया 1.5 लाख रुपए। हमारे कुछ मित्र हैं, कुछ सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने अलग-अलग जवाब दिए हैं। जैसे अजय भाई ने 180, अ, रिप्लाई किया, सुनील गहलोत ने 1.05 लिखा है, साकेत ने एक, एक पचास सही जवाब दिया, संजय ने भी सही जवाब दिया है, सचिन ने 180 लिया है और धूप तिवारी ने 2 लाख रुपए रिप्लाई किया है। इतने सारे मित्रों ने और भी बहुत सारे हमको रिप्लाई मिले हैं, कुछ रिप्लाई मैंने यहाँ पे लिए हैं। तो दोस्तों सिंपल फॉर्मूला है, अगर सिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड है तो 15% प्रोविजन होगा और अगर अनसिक्योर्ड सब स्टैंडर्ड है तो 25% प्रोविजन होगा। जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है आपका 10 लाख रुपए, उस पर जब 15% लगाएंगे तो आंसर आ जाएगा आपका 1.5 लाख रुपए। ठीक है, क्लियर है। अब आंसर देख लीजिए, आपका आंसर आ गया आपका 1.50 lakh. Okay, now we start this video. पहला क्वेश्चन हम यहां से ले लेते हैं। Name of the awareness programme that RBI conducting to create awareness. देखिए RBI अवेयरनेस का प्रोग्राम कंडक्ट कर रही है। नेम द अवेयरनेस प्रोग्राम, उस प्रोग्राम का नाम क्या है? Conducting to create awareness among public on safe use of digital payment mode. Digital payment mode में जैसे To avoid sharing critical personal information, जैसे पिन आपको शेयर नहीं करना, ओटीपी आपको शेयर नहीं करना, पासवर्ड आपको शेयर नहीं करना, ऐसे ऐड आप, अ, टीवी पे देखते होंगे जो RBI की तरफ से दिए जाते हैं। ठीक है, ये RBI अवेयरनेस प्रोग्राम के तहत कर रही है। इस अवेयरनेस प्रोग्राम का नाम क्या है? RBI कहता है, पैसा बोलता है, ई बात और नन ऑफ these. देखिए मैं आपको बता देता हूं, RBI ने अभी एक्सएलआरआई जमशेदपुर में पहला ऐसा प्रोग्राम किया था, एक्सएलआरआई जमशेदपुर में ये फर्स्ट प्रोग्राम, अ, इस सीरीज का एक्सएलआरआई जमशेदपुर में किया था। और इसका पर्पज क्या है? पब्लिक को एजुकेट करना। banking में जो बदलाव हो रहे हैं आप जान रहे हैं, अभी डिजिटल banking का ज़माना है और डिजिटल banking जब शुरू हो गई है, अ, पॉपुलराइज हो रही है, तो फ्रॉड भी बढ़ते जा रहे हैं। तो RBI इसमें कहता है कि आपको पिन शेयर नहीं करना, आपको ओटीपी शेयर नहीं करना है, किसी के साथ पासवर्ड शेयर नहीं करना है। तो ये जो प्रोग्राम बनाया है उसका नाम जो RBI ने दिया है उसका नाम है, देखिए, ई बात। ई बात का मतलब electronic, E for electronic, B for banking, A for awareness, awareness, second A for and और टी फॉर ट्रेनिंग। तो इस प्रोग्राम का नाम है electronic banking awareness and training, यानी ई बात। तो सही जवाब क्या हो गया हमारा? इसका अवेयरनेस प्रोग्राम का नाम है ई बात। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर है? अब हम चलेंगे अगले सवाल पे जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 2। Who is the author of the book Overdraft Saving the Indian Saver? Overdraft Saving the Indian Saver, Raghuram Rajan, Viral Acharya, C Rangarajan और उर्जित पटेल। देखिए ये चारों RBI के गवर्नर रह चुके हैं, पहली बात तो हम ये जान लें। अभी इसका जो जवाब है मैं आपको हिंट दे देता हूं, जो गवर्नर रहे हैं वो ट्वेंटी फोर्थ गवर्नर रहे हैं RBI के, जिन्होंने ये बुक लिखी है। और ये बुक किस बारे में है? ये बुक एनपीए के बारे में, नॉन परफॉर्मिंग एसेट के बारे में है। और इस बुक में ये बताया गया है कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की वजह से इकोनॉमी पे क्या इफेक्ट इसका पड़ता है, उस पे इस बुक में चर्चा की गई है। तो आप बताएं जरा, इस, अ, बुक का नाम तो दिया है यहाँ overdraft saving the Indian saver, इसके, अ, जो लेखक हैं, जो राइटर हैं, उनका नाम क्या है, इसके ऑथर का नाम क्या है? ये देखिए मैंने बुक दी है आपके सामने, ये बुक है और ये इनके राइटर हैं। आप देख रहे हैं ना, उर्जित पटेल साहब ने ये बुक लिखी है और बुक का नाम है overdraft saving the Indian saver. ज़्यादातर एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप देख लें। बुक से आपको येलो कलर की बुक है, आपको बुक की इमेज देने से शायद आपको याद रह जाए, इसलिए ये बुक आपको दी गई है। Okay, now come to next question. अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या कहता है, the committee on wilful defaulter was headed by. आप जानते हैं विलफुल डिफॉल्टर कौन होते हैं, जिनका आउटस्टैंडिंग 25 लाख एंड एबव है, पहली बात तो।
उन्हें बैंक विलफुल डिफॉल्टर डिक्लेयर कर सकती है। ईडी लेवल की कमेटी इसको डिसाइड करती है, फिर ये प्रपोजल एमडी के पास जाता है और एमडी इसको फाइनल करते हैं, क्योंकि विलफुल डिफॉल्टर अगर किसी को डिक्लेयर कर दिया तो आप जानते हैं उस पर काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस लग जाते हैं, पाँच साल तक उसको लोन नहीं मिलेगा, इस तरह के उस पर रेस्ट्रिक्शंस लग जाते हैं, इसलिए बैंक बहुत कॉशियसली इसको डिसाइड करती है। और ये जो विलफुल डिफॉल्टर का कंसेप्ट आया था, इस पर कमेटी बनी थी, एक वर्किंग ग्रुप बना था 2001 में, और उस समय जो आईबीए के चेयरमैन थे, द देन आईबीए चेयरमैन, उनको इस वर्किंग ग्रुप का हेड बनाया गया था, चेयरमैन बनाया गया था। तो आप जरा नाम का अंदाजा लगाइए, तलवार साहब थे, नरसिम्हम थे, या तारापुर थे, या एस एस कोहली थे। इस वर्किंग ग्रुप के या इस कमेटी के चेयरमैन कौन थे, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है और आपको सरदार साहब को देख के पता चल जाएगा कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है mister S S Kohli. S S Kohli इस वर्किंग ग्रुप के जो विलफुल डिफॉल्टर्स के लिए 2001 में वर्किंग ग्रुप बनाया गया था उसके चेयरमैन थे, और एस एस कोहली साहब उस टाइम में इंडियन बैंक एसोसिएशन के भी हेड थे, ओके, चेयरमैन थे, इंडियन बैंक एसोसिएशन के भी चेयरमैन थे। तो सही जवाब है आपका S S Kohli. Next question हम ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या कहता है, देखिए, payment bank and small finance bank. आप जानते हैं अभी पेमेंट बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक का कंसेप्ट शुरू हो गया है, नए बैंक खुल गए हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक के नाम से और पेमेंट बैंक खुल गए हैं, जैसे जियो पेमेंट बैंक है, एयरटेल पेमेंट बैंक है, इस तरह के। ये जो कंसेप्ट आया था ये किसकी रिकमेंडेशन पे आया था, इसके लिए कमेटी जो बनी थी उसके हेड कौन थे? Mister Nachiket Mor, mister Uday Kotak, mister P S Jayakumar और रघुराम राजन। रघुराम राजन आप जानते हैं RBI के गवर्नर रहे हैं। पी एस जयकुमार हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा के चेयरमैन थे, उदय कोटक कोटक बैंक के चेयरमैन हैं और नचिकेत मोर ये ईडी रहे हैं आईसीआईसीआई बैंक के, फॉर्मर ईडी आईसीआईसीआई बैंक के, जिन्होंने फाइनेंशियल इंक्लूजन पे भी RBI का पैनल हेड किया है। तो इनमें से कौन ऐसे अ, अ, नाम है, कौन ऐसा नाम है जो स्मॉल बैंक और फाइनेंस बैंक का जिसने कंसेप्ट दिया था, ये हमारा सवाल है। तो इस सवाल का जवाब देखिए, आंसर क्या आएगा। ये मैंने फोटोग्राफ के साथ दिया है ताकि आपको याद करने में आसानी हो जाएगी। ये, ये मुस्कुराते हुए जो दिख रहे हैं ये मिस्टर नचिकेत मोर हैं, ये ईडी रह चुके हैं आईसीआईसीआई बैंक के, ठीक है। और इसके अलावा फाइनेंशियल इंक्लूजन पर RBI ने एक पैनल बनाया था, उसको भी श्री नचिकेत मोर ने हेड किया था। तो इन्होंने ये कंसेप्ट दिया कि हिंदुस्तान में स्मॉल बैंक्स का कंसेप्ट लाया जाए, स्मॉल फाइनेंस बैंक का और पेमेंट बैंक का कंसेप्ट लाया जाए, ताकि जो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं या प्राइवेट सेक्टर बैंक हैं, जो बड़े बैंक हैं, उन पे से बोझा कम हो और फाइनेंशियल इंक्लूजन हमारा बढ़ जाए। उस पर्पज के लिए small bank, small finance bank और पेमेंट बैंक का कंसेप्ट शुरू किया गया। ओके, और अब हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा क्या कहता है, देखिए, to avail personal accident insurance cover on RuPay classic card. देखिए रूपे में दो वर्जन आते हैं, एक क्लासिक कार्ड है और दूसरा कौन सा है, प्लेटिनम कार्ड। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा है क्लासिक कार्ड का, the card holder should have performed minimum one successful financial और non financial transaction within how many days prior to date of accident. देखिए आप जानते हैं रूपे कार्ड जो है उस पर एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलता है और एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलता है तो 30 दिन, 45 दिन, 90 दिन या 120 दिन। रूपे क्लासिक कार्ड में और रूपे प्लेटिनम कार्ड में, ये क्वेश्चन है क्लासिक कार्ड पे कितने दिन पहले एक ट्रांजेक्शन होना चाहिए ताकि एक्सीडेंट से अगर उतने दिन पहले उसका एक transaction financial and non financial हुआ है तो वो, अ, उसके जो, अ, सर्वाइवर्स हैं, उसके जो लीगल ईयर्स हैं, उसके, अ, जो फैमिली मेम्बर्स हैं, वो उसका इंश्योरेंस का हकदार बन सकें। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि, अ, कमेंट बॉक्स में आप रिप्लाई करें इसका, फिर अगला जो वीडियो बनाएंगे उसमें हम इसको क्लैरिफाई करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ा जा रहा है। दोस्तों इसी तरह की हमारी वीडियो लाइब्रेरी हमारी वेबसाइट W W W dot motivational banker dot com पर उपलब्ध है। इस, इस वीडियो लाइब्रेरी का हाईलाइट है हमारे MCQ 2020, जहां पे हमने करीब 700 से 800 क्वेश्चंस के वीडियो बनाए हुए हैं। ये रिकलेक्टेड क्वेश्चन है जो रिसेंटली हेल्ड एग्जाम में पूछे गए हैं और बहुत सारे क्वेश्चन इनमें से आपको रिपीट हो सकते हैं आने वाले एग्जाम में। इसके अलावा 1000 क्वेश्चन का हमने मॉक टेस्ट दिया हुआ है, ये चैप्टर वाइज है। अगर आपके पास समय है तो आप इनको प्रैक्टिस कर सकते हैं। बुक दी हुई है हमारी Merit 2021, जिसमें करीब, अ, 14 टू 15 चैप्टर हैं, सब्जेक्ट वाइज दिया हुआ है और इन सारे टॉपिक्स पे हमने वीडियो बनाए हुए हैं डिटेल में, ताकि आपको कहीं भी समझने में अगर प्रॉब्लम है तो आप वीडियो देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं उनको। ठीक है, इसके अलावा देखिए रिकलेक्टेड क्वेश्चंस का यहाँ हमने पीडीएफ दिया हुआ है जिसमें आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। जनरल अवेयरनेस के कोविड से रिलेटेड क्वेश्चंस का एमसीक्यू दिया हुआ है। Recollected question one liner, one liner का मतलब क्वेश्चन और उसके नीचे आंसर। ऐसे ही जनरल अवेयरनेस के एमसीक्यू दिए हुए हैं। ये सब फाइल डाउनलोडेबल है। ये जितनी भी फाइलें आपको दिख रही हैं इनको आप डाउनलोड कर सकते हैं, इनका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। हमारे जो साथी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के लिए एग्जाम दे रहे हैं उनके यहाँ कंप्यूटर अवेयरनेस का भी एक कुछ सवाल इसके पूछे जाते हैं। हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की है तो हम, अ, एक या दो दिन में कंप्यूटर अवेयरनेस का एक फाइल यहाँ अपलोड कर देंगे ताकि आपको कंप्यूटर अवेयरनेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। तो आप चाहें तो हमारी वीडियो लाइब्रेरी को रेफर कर सकते हैं। यहाँ हमने मोबाइल नंबर दिया हुआ है हमारा, यहाँ आप, अ, व्हाट्सएप कर सकते हैं या हमें कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। ये वेबसाइट का एड्रेस है H T T P S, slash motivational banker dot com. So thank you very much friends for watching this video. मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो का कंटेंट आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। Thank you very much.